वर्तमान की बात करके थोड़ा सा मैं आपको एक पृष्ठभूमि देना चाहता हूं कि जब हम जेनोसाइड की बात करते हैं और हम जेनोसाइड को मानने की मान्यता के ऊपर जोर देना चाहते हैं तो इसका मतलब क्या होता है और इसकी क्यों ज़रूरत है। ये ज़रूरत सिर्फ कश्मीरी Hindu समाज के पुनर्वसन की बात नहीं है, ये उस रेप्लिकेट डुप्लीकेट होते हुए कश्मीर की बात है जो आज पूरे देश में प्रांत प्रांत में जहां भी Hindu माइनॉरिटी में है और जिस तरह की भी बात और जिस तरह का कश्मीर पैटर्न वो फेस कर रहा है, वो भुगत रहा है, वहां पर कश्मीर में की तरह होता हुआ जिहाद ही उसको बाहर खदेड़ रहा है। कुछ हमें मालूम है जो सामने आता है और कुछ शायद हमें नहीं मालूम। मेरे निगरानी में या मेरे समझ में आज भारत में 60 से ज़्यादा छोटे कश्मीर पनप रहे हैं। जितने भी छोटी-छोटी जगहें हैं जहां पर जिहादी इस्लाम सर खड़ा करके खड़ा होता है, उसका एक ही कारण है कि यहां से इस जगह को Hindu मुक्त करो। कश्मीर आज की परिस्थिति में ऑलरेडी Hindu मुक्त प्रदेश है और वहां पर जिस तरह की डेवलपमेंट आज हो रही है वो डिनायल ऑफ जेनोसाइड, नरसंहार को नकारने की परिस्थिति के पूरे लक्षण और उसको वहां की एक खास समाज को बढ़ावा देने और उनको इस भ्रम में रहना कि शायद ये कल मेन स्ट्रीम इंडिया के साथ आएंगे। मैं मुस्लिम समाज की बात कर रहा हूं, मैं उस जिहादी सोच की बात कर रहा हूं, मैं उस इस्लामिस्ट फोर्सेस की बात कर रहा हूं जो 99% कश्मीर के अंदर है। अगर किसी को लगे कि शायद ये 2 या 3% ही ऐसे लोग हैं, मैं 99% कश्मीर के ऊपर बड़े दावे के साथ ये बात कहता हूं, वहां का 99% कश्मीर का वासी जिहादी सोच और सेपरेटिस्ट सोच और इस्लामीकरण और कश्मीर को इस्लामीकरण करके भारत को गज़वाए हिंद की तरफ खदेड़ने की बात करता है, मानता है और आज खुले रूप से कहता है।